आज के वीडियो में हम जानेंगे IM Injection के बारे में। IM Injection को हम किस किस जगह पे लगा सकते हैं और कौन सी जगह पे कितना इंजेक्शन लगता है, ये सबसे इम्पोर्टेंट होता है। अगर आप किसी क्लिनिक या फिर मेडिकल स्टोर पर या हॉस्पिटल में काम करते हैं तो आपको ज़रूर से पता होना चाहिए IM Injection कहाँ कहाँ लगाए जाते हैं और कौन सी जगह कितना इंजेक्शन लगा सकते हैं, ये आपको बहुत ही अच्छे से पता होना चाहिए। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर ले ताकि इसी तरह की नॉलेजेबल वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर IM Injection की बात की जाए तो I am होता है इंट्रामस्कुलर, यानी ऐसे इंजेक्शन जो मांस में या कह सकते हैं मसल्स में ही लगाए जाते हैं। और एक होता है आईवी यानी इंट्रावीनस, जो सिर्फ नसों में लगाए जाते हैं, डायरेक्ट ब्लड में लगता है नसों के through. IV injection fast action show करता है क्यों क्योंकि ये डायरेक्ट ब्लड में जाता है और हार्ट में पहुंचकर पूरी बॉडी में सब जगह डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। और जो IM Injection होता है ये थोड़ा स्लो काम करता है क्योंकि ये डायरेक्ट मांस में जाता है और धीरे धीरे एब्जॉर्ब होकर रिलीफ देना शुरू करता है। कुछ इंजेक्शन ऐसे होते हैं जो आईवी लगते हैं और कुछ ऐसे होते हैं जो आईएम लगते हैं, और इनमें बहुत सारे इंजेक्शन ऐसे होते हैं जो आईवी और आईएम दोनों रूट से लगाए जाते हैं। इंजेक्शन के ऊपर ये लिखा होता है, आप देख सकते हैं इस तरह से इंजेक्शन के ऊपर लिखा होता है आईवी और आईएम। अब हम जान लेते हैं IM Injection को हम कहाँ कहाँ लगा सकते हैं। IM Injection को हम चार जगह लगा सकते हैं। Number one, deltoid muscles. Deltoid muscle मतलब कंधे पर। यहाँ इंजेक्शन कब लगता है? जब कहीं टीके वगैरह लगते हैं या फिर महिला को कहीं पे लिटा नहीं सकते तो ऐसी कंडीशन में कंधे पर IM Injection को लगा देते हैं। और यहाँ पे एक एम एल इंजेक्शन लगाया जाता है क्योंकि ये छोटी मसल्स होती है जो एक एम एल इंजेक्शन को ही एब्जॉर्ब कर पाती है, तो डेल्टोइड मसल में आप एक एम एल इंजेक्शन लगा सकते हैं। नंबर टू, वेस्टस लेटरल्स मतलब जांघ में। इस इंजेक्शन को जांघ में लगाया जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस हिस्से पर आप इस इंजेक्शन को लगा सकते हैं। मेल, फीमेल और न्यू बोर्न बेबी को टीके भी इसी जगह पर लगाए जाते हैं। यहाँ पे भी आप एक एम एल इंजेक्शन को लगा सकते हैं। और यहाँ पे जो छब्बीस नंबर की नीडल होती है, सबकुटेनियस वाली जो सिरिंज होती है, ऐसी सिरिंज से इस इंजेक्शन को लगाया जाता है जो एक या डेढ़ इंच की होती है। और नंबर थ्री होता है वेंट्रोग्लूटल, ये हिप्स की मसल्स होती है और ये कमर की जो मसल्स होती है उससे थोड़ा सा अलग लगता है, थोड़ा सा साइड में लगता है। आप देख सकते हैं इसमें भी एक या डेढ़ एम एल के करीब इंजेक्शन लगा सकते हैं। और इसमें भी थोड़ा कम दर्द होता है, लेकिन यहाँ पे भी इंजेक्शन को बहुत कम लगाया जाता है। बाकी लगाने में किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है। और नंबर फोर है हमारा सबसे लास्ट, इस मसल्स में सबसे ज़्यादा इंजेक्शन लगाया जाता है।
IM Injection को सबसे ज़्यादा यहीं पे लगाया जाता है। नंबर फोर, डोर्सोग्लूटल मसल्स यानी कमर वाली मसल्स। इस मसल्स में सबसे ज़्यादा इंजेक्शन लगाया जाता है। बच्चे बड़े मेल फीमेल सभी को इस मसल्स में इंजेक्शन सबसे ज़्यादा लगाया जाता है। यहाँ पे आप एक एम एल, डेढ़ एम एल या दो एम एल तक आराम से लगा सकते हैं और कभी-कभी तीन एम एल भी लगा देते हैं, क्योंकि यहाँ की जो मसल्स होती है वो काफ़ी बड़ी होती है और दर्द भी बहुत कम होता है। तो यहाँ पे आप एक एम एल, डेढ़ एम एल या दो एम एल तक आराम से लगा सकते हैं। इनमें सबसे कॉमन यही होता है डोर्सोग्लूटल मसल्स, इसमें सबसे ज़्यादा इंजेक्शन लगाए जाते हैं। फिर होता है डेल्टोइड मसल्स, इसमें भी इंजेक्शन लगाए जाते हैं। वेस्टस लेटरल्स मतलब जांघ में लगाए जाते हैं। और सबसे कम इंजेक्शन वेंट्रोग्लूटल मसल्स यानी हिप्स वाली जो मसल्स होती है उसमें सबसे कम इंजेक्शन लगाए जाते हैं। अब आप इजी तरीके से समझ गए होंगे कि आईवी इंजेक्शन हम कहाँ कहाँ लगा सकते हैं। तो दोस्तों आज हमने जाना IM Injection को हम कौन-कौन सी साइट पे लगा सकते हैं। और अगर किसी कारण से इंजेक्शन पक जाता है या इंजेक्शन लगाने के बाद गठन हो जाती है या सूजन आ जाती है तो उस पर्टिकुलर एरिया पर थ्रोम्बोफोम ऑइंटमेंट को लगाया जाता है ताकि गठन को या सूजन को आराम से ठीक कर सके। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।